सो गाइस जैसा कि आपने लास्ट पार्ट में देखा, Doremon, nobita और Suzuka डक को उड़ाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन डक बार बार Doremon के ऊपर आकर बैठ जाती है। लेकिन उसके बाद सुनियो और जियान Suzuka के घर पहुंच जाते हैं उन कैप्स को लेने के लिए। और यहाँ पर जियान एक गलत कैप पहन लेता है, जिसकी वजह से वो पेड़ के ऊपर गड्ढे करने लगता है। और उसके बाद सुनियो एक ऐसी कैप पहन लेता है जिसके बाद वो जियान की कॉपी करने लगता है और जियान को गुस्सा आ जाता है। तो गाइस लास्ट में जियान को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो सुनियो की एक पंच मार देता है। और यहाँ पर Doremon, nobita और Suzuka वाटर डक को उड़ाने की बहुत कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन उसके बाद यहाँ पर जियान और सुनियो उड़ते उड़ते आ जाते हैं। पर गाइस यहाँ पर जियान और सुनियो ने एक ऐसी कैप पहनी होती है जिसे वाटर डक देखकर भाग जाती है। यहाँ पर वो वाटर डक लास्ट में उड़ जाती है।